तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पे यहाँ पर लिखना पड़ेगा MSME registration लिख सकते हैं या फिर MSME भी लिख सकते हैं। जैसे ही आप MSME लिखेंगे तो यहाँ पे आपको साइट जो है ये उद्यम registration की साइट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप उद्यम registration भी लिख सकते हैं या msme registration भी लिख सकते हैं। ठीक है, msme registration लिखेंगे तो आपको यहाँ पे साइट दिख जाएगी उद्यम registration की साइट। ये देख सकते हैं दोस्तों, आपको उद्यम registration की साइट पे आना है। ये msme registration की साइट ही है। एक्चुअली 1 जुलाई से MSME की डेफिनेशन बदल गई है, तो यहाँ पे registration का प्रोसेस भी बदल गया है। एक नया प्रोसेस शुरू कर दिया गया। पहले UDYOGAADHAAR registration होता था। साइट पे दोस्तों, इस साइट पे आपको UDYOGAADHAAR का भी अपडेट मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपने पुराने UDYOGAADHAAR को अपडेट कर सकते हैं या फिर उसका प्रिंट कर सकते हैं सर्टिफिकेट। अभी बात कर लेता हूँ, आज के वीडियो में बताने वाला हूँ कि नया msme registration कैसे करना है। आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि ऐसे पर्सन जिन्होंने पहले से registration MSME के अंदर कर रखा है तो उद्यम registration का री registration कैसे करना है। आज मैं बताने वाला हूँ ऐसे एंटरप्रेन्योर जिन्होंने पहले कभी भी MSME के अंदर registration नहीं लिया तो कैसे आपको registration करना होगा। यहाँ पे क्लिक करना है दोस्तों न्यू registration पे। ठीक है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसके अंदर कोई भी चार्जेस पे नहीं करने होते हैं आपको। आधार बेस्ड registration होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे आधार नंबर। ठीक है, किसका आधार नंबर आएगा? एंटरप्रेन्योर का आधार नंबर आएगा, जो बिजनेस का मालिक है या ऑथराइज पर्सन है या डायरेक्टर है या पार्टनर है। ठीक है, ऑथराइज पार्टनर, उसका आधार नंबर आएगा और उसका नाम आएगा। ठीक है, प्रोप्राइटरशिप के केस के अंदर तो प्रोप्राइटर का ही आधार नंबर और उसका नाम आ जाएगा। और अगर कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ठीक है, ट्रस्ट है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो उस केस में जो ऑथराइज पर्सन होगा उसका आधार नंबर और नाम आएगा। जैसे ऑथराइज पार्टनर हो गया या ऑथराइज डायरेक्टर हो गया, तो उसका आधार नंबर और नाम आएगा। ठीक है, तो चलिए मेरे केस में मैं यहाँ पे registration करने वाला हूँ प्रोप्राइटरशिप का, इसलिए उसका आधार नंबर और नाम ले लेते हैं। ये दोस्तों मैंने ले लिया यहाँ पे आधार नंबर, अब एंटरप्रेन्योर का यहाँ पे नाम ले लेते हैं। ये दोस्तों मैंने ले लिया एंटरप्रेन्योर का नाम। अब वैलिडेट करेंगे, एक ओटीपी आएगा, आधार ओटीपी, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब जो ओटीपी आधार ओटीपी आया है यहाँ डाल के इसको हम डाटा को वैलिडेट कर लेंगे। तो दोस्तों ओटीपी लिख लिया, अब इसको हम कर लेते हैं वैलिडेट। वैलिडेट करने के बाद फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पे हमें registration के लिए फॉर्म भरना शुरू करना पड़ेगा। जो फॉर्म का प्रोसेस है वो यहाँ से शुरू हो जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पूछ रहा है, ऑर्गेनाइजेशन का टाइप क्या है। जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, प्रोप्राइटर का कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे प्रोप्राइटर सेलेक्ट करूँगा। ठीक है, अगर आपका हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है तो वो ले सकते हैं, पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप ले सकते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो कोऑपरेटिव सोसाइटी ले सकते हैं, या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो वो ले सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे प्रोप्राइटर का करने वाला हूँ तो प्रोप्राइटरी ले लिया। अब ये बोलता है कि क्या आपके पास पेन है? यस, पेन है। पेन है तो उसका नंबर देना पड़ेगा आपको, नंबर देंगे। देन इनकम टैक्स का जो डाटा होता है या जीएसटी का डाटा होता है वहाँ से वैलिडेट करेगा।
तो चलिए पैन नंबर लिख लेते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों पैन नंबर ले लिया, अब इसको वैलिडेट कर लेते हैं। वैलिडेट पैन पे क्लिक करेंगे तो जो इनकम टैक्स का डाटाबेस है या जो जीएसटी का डाटाबेस है उससे वैलिडेट करेगा। देख सकते हैं पैन नंबर जो सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। अभी बोलता है कि क्या आपने आईटीआर फाइल करी है प्रीवियस ईयर अठारह उन्नीस की, मतलब financial ईयर अठारह उन्नीस की अगर आपने आईटीआर फाइल करी है तो यहाँ पे येस या नो कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आईटीआर फाइल करी है, येस कर लिया। जैसे येस कर लेंगे पूछेगा कि कौन सी आईटीआर फाइल करी है आपने, I T R three, I T R four, I T R five या I T R six. तो मैंने यहाँ पे फाइल करी है I T R four, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इसी बेसिस पे आपका इनकम टैक्स के रिटर्न के बेसिस पे ही डाटा जो है वो उठाएगा, जैसे कि टर्नओवर की डिटेल या इन्वेस्टमेंट की डिटेल। ठीक है, I T R four पे क्लिक कर लिया। फिर पूछता कि क्या आपके पास जी एस टी नंबर है? यस, मेरे पास जी एस टी नंबर है। नीचे जाते हैं, नाम देख सकते हैं ऑटोमेटिक इसने आधार कार्ड के हिसाब से उठा लिया है। अब आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना होगा छठे कॉलम के अंदर। मोबाइल नंबर दोस्तों आप वही रखना जो आपका आधार कार्ड से लिंक है या जो आपने इनकम टैक्स के जीएसटी में दिया है। तो चलिए मोबाइल नंबर लिख लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे मोबाइल नंबर ले लिया। अब ईमेल आईडी लिखनी है। ईमेल आईडी आप वही लिखना जो आपने इनकम टैक्स या जीएसटी के अंदर दिया है। चलिए ईमेल आईडी ले लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ले ली मेल आईडी। अब नीचे आ जाते हैं अगले कॉलम में, यहाँ पे आठवें कॉलम के अंदर आते हैं। आठवें कॉलम में यहाँ पे कैटेगरी बोलता है कि कैटेगरी क्या कैटेगरी क्या है आपकी, ऑनरशिप की कैटेगरी पूछता है। ठीक है, msme के अंदर शेयर के बेसिस पे, कंट्रीब्यूशन के बेसिस पे या मेंबर के बेसिस पे। देख सकते हैं यहाँ पे इसने डिटेल भी बता दी है कि अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है तो एज पर कैटेगरी के हिसाब से होगा, पार्टनरशिप है तो ओबीसी के अंदर 51 परसेंट, एस सी के अंदर fifty one percent, S C S T के अंदर भी 51 परसेंट, वोमेन भी है तो भी 51 परसेंट। दरअसल 51 परसेंट जो है वो ऑनरशिप को दिखाता है। 51 परसेंट अगर शेयर है तो वहाँ पे ऑनरशिप मालिकाना हक हो जाता है। ठीक है, पार्टनरशिप के अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटी में मेंबर के बेसिस पे है तो अगर 51 परसेंट का होगा आपका मेंबर तो आप वहाँ पे ऑनरशिप हो जाएंगे। ठीक है, तो कैटेगराइजेशन ऑफ ऑनरशिप के बारे में बात करता है। कंपनी है तो शेयर है 51 परसेंट आपके पास तो आप वहाँ पे ऑनर हो जाएंगे। ठीक है, ये सोशल कैटेगरी है। नीचे जाते हैं, अगर प्रोप्राइटरशिप का केस हो तो जो सोशल कैटेगरी है उसके हिसाब से ऑनर माना जाता है। ठीक है, यहाँ पे सोशल कैटेगरी लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे जो प्रोप्राइटर है वो ओबीसी कैटेगरी का है। ठीक है, सोशल कैटेगरी के अंदर जेंडर लेते हैं, जेंडर में यहाँ से आ जाएगा मेल। उसके बाद ये पूछता कि दिव्यांग है या नहीं है, तो नहीं है, दिव्यांग नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे पूछता कि एंटरप्राइजेस का नाम। अब आपको यहाँ पे एंटरप्राइजेस का नाम लिखना होगा। एंटरप्राइजेस का नाम आपको ध्यान रखना है कि एंटरप्राइजेस या एंटरप्रेन्योर का नाम वही नाम होगा जो पैन पे मेंशन है नाम। ठीक है, तो पैन पे प्रोप्राइटरशिप के केस में क्या होता है, प्रोप्राइटर का नाम मेंशन होता है, तो आपको यहाँ पे प्रोप्राइटर का नाम लिखना होगा। ठीक है दोस्तों, अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म है तो पेन पे फर्म का नाम लिखा होता है। प्रोप्राइटरशिप के केस में पेन पे नाम लिखा नहीं होता, जो पेन पे नाम है वही लिखेंगे हम। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ जो पेन पे नाम है, ठीक है, वही लिख लिया मैंने। अभी बोलता है कि इकाई का नाम क्या है। अब यहाँ पे आप बिजनेस का नाम लिख सकते हैं, यूनिट या प्लांट का नाम पूछ रहा है, जहाँ पे आपका प्लांट है, यहाँ पे यूनिट है उसका नाम, यानी आप यहाँ पे बिजनेस का नाम लिख सकते हैं जहाँ पे आपका प्लांट है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फर्म का नाम। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ पे प्लांट का नाम लिख लिया, रिहान ट्रांसपोर्ट, यूनिट या प्लांट का नाम, इकाई का जो नाम है वो लिख लिया। ध्यान रखना आपको उसका एड्रेस भी देना पड़ेगा जहाँ पे ये लोकेशन है, ठीक है, जहाँ पे ये लोकेटेड है, जहाँ पे आपका यूनिट है या प्लांट है उसका एड्रेस भी आपको देना पड़ेगा। ऐड यूनिट पे क्लिक करेंगे, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपके यूनिट ऐड हो गई है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे यूनिट का नाम। अब आपको यहाँ पे यूनिट का एड्रेस देना पड़ेगा, देन उसके बाद आपको यहाँ पे ऑफिशियल एड्रेस देना पड़ेगा। तो मेरा जो यूनिट का एड्रेस है और जो ऑफिशियल एड्रेस है दोनों ही सेम है। तो चलिए एड्रेस को फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ से प्लांट का नाम और उसका एड्रेस ले लिया, ऐड प्लांट पे क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल एड्रेस लिखना होगा, ऑफिशियल एड्रेस मेरा सेम है, तो चलिए ऑफिशियल एड्रेस लिख लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमने ले लिया ऑफिशियल एड्रेस। अब नीचे आ जाते हैं चौदहवें नंबर पॉइंट पे। यहाँ पे आपको अगर आपने पुराना कोई UDYOGAADHAAR registration लिया है या UDYOGAADHAAR मेमोरेंडम है आपके पास या एंटरप्राइजेस मेमोरेंडम है, आपने पिछले पीछे पिछला कोई भी msme के अंदर registration लिया है तो आप उसकी डिटेल दे सकते हैं। जैसे अगर प्रीवियस आपके पास UDYOGAADHAAR मेमोरेंडम है तो इस पर क्लिक करके उसका नंबर दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे पीछे कभी भी registration नहीं लिया है तो एन ए पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब आ जाता है स्टेटस ऑफ एंटरप्राइजेस। एंटरप्राइजेस का स्टेटस क्या है, मतलब कि कौन सी तारीख को आपने registration लिया या इनकॉर्पोरेशन कराया है, ठीक है, उसकी डिटेल लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे 1 जुलाई 2017 को registration लिया है इसका, ठीक है, इसी दिन से मैंने इसका इनकॉर्पोरेशन कराया है। क्या आपकी बिजनेस की डेट कोई और है जिस दिन से आपने बिजनेस शुरू किया है, मतलब डेट ऑफ कमेंसमेंट अगर कोई अलग है तो आप येस कर सकते हैं, अगर डेट ऑफ कमेंसमेंट अलग नहीं है तो नो पे क्लिक कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पे सेम डेट में ही मैंने जिस दिन registration कराया उसी दिन बिजनेस को शुरू कर लिया था, इसलिए मैंने नो कर दिया। अगर आपका अलग है तो आप येस करके उसकी डेट दे सकते हैं, जिस दिन से आपने बिजनेस शुरू किया है उसकी डेट आपको यहाँ पे अलग से देनी पड़ेगी डेट ऑफ कमेंसमेंट में, ठीक है। मैं नो कर रहा हूँ क्योंकि मैं सेम डेट में ही बिजनेस को शुरू कर रहा हूँ। नीचे अब आपको यहाँ पे बैंक की डिटेल देनी होगी, जैसे जैसे बैंक का नाम, IFSC code, bank account number. तो चलिए दोस्तों इसकी डिटेल को भर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने बैंक की डिटेल ले ली, बैंक का नाम, IFSC code और यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर, ठीक है। नीचे आ जाते हैं। अब ये पूछता है कि एक्टिविटी क्या है आपकी, मेजर एक्टिविटी क्या है, आप क्या करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्विस दे रहा हूँ ट्रांसपोर्ट की, तो मैं सर्विस पे क्लिक कर लूँगा। अब आपको यहाँ पे NIC code लिखना होगा, आप यहाँ पे NIC code search करके भी लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। या फिर यहाँ पे एक मेथड है, तीन स्टेप को फॉलो करेंगे तो आप NIC code को ईजिली सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सर्च करने में बहुत परेशानी होती है, अगर आप यहाँ पे टाइप करके लिखेंगे तो आपको इसमें ढूंढने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए अगर आप इस मेथड का यूज़ करेंगे, जो ये तीन स्टेप वाला मेथड है, तो ईजीली आप एन आई सी कोड को लिख पाएंगे। चलिए बताता हूँ कैसे करना होगा। जैसे कि मैंने बताया मैं सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो सबसे पहले सर्विस पे सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। उसके बाद टू डिजिट कोड सेलेक्ट करेंगे एन आई सी की। टू डिजिट में किस प्रकार की आप सर्विस देते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे land transport and transport via pipeline, तो मैं यहाँ पे लैंड ट्रांसपोर्ट दे रहा हूँ सर्विस, ठीक है, मतलब ज़मीनी स्तर पे ट्रांसपोर्ट की सर्विस दे रहा हूँ। अब ये बोलता है कि ट्रांसपोर्ट की सर्विस आप कैसे दे रहे हैं, आ, transport, freight transport by road दे रहा हूँ, ठीक है, फ्रेट ट्रांसपोर्ट रोड के ज़रिए मैं ट्रांसपोर्ट की सर्विस दे रहा हूँ, फ्रेट ट्रांसपोर्ट की। अभी बोलता है कि कैसा है, मोटराइज रोड फ्रेट ट्रांसपोर्ट है या non motorise road freight transport है। मेरा मोटराइज है, ठीक है, वाहन के ज़रिए, व्हीकल के ज़रिए देता हूँ, तो मोटराइज सेलेक्ट कर लिया। इस प्रकार से एक्टिविटी को हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। इसी प्रकार से अगर आपकी कोई और एक्टिविटी है या फिर कोई और आप सर्विस देते हैं तो यहाँ से आप सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हैं अपनी एक्टिविटी की, ठीक है। मैंने यहाँ पे अपनी एक्टिविटी को ऐड कर लिया है। एक से एक से ज़्यादा आप सर्विस दे रहे हैं तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब नीचे आ जाते हैं। ये पूछता है कि कितने पर्सन आपके यहाँ एम्प्लॉय है, कितने वर्कर आपके पास है जो काम करता है, ठीक है, मेल कितना है, फीमेल कितना है, अदर्स कितने हैं। तो मेरे, मेरे पास फाइव एम्प्लॉय है, जो कि फाइव के फाइव जो वो मेल है, ठीक है, फीमेल ज़ीरो है, अदर्स ज़ीरो है, ठीक है। ये भरना पड़ेगा, अगर आप ये नहीं भरेंगे तो वैलिडेट करते वक्त वैलिडेट नहीं होगा, इसलिए आप इसको ज़ीरो ज़ीरो भरेंगे ज़रूर, ठीक है। नीचे आ जाते हैं। अब इन्वेस्टमेंट की डिटेल पूछ रहा है कि प्लांट एंड मशीनरी में आपने कितनी की इन्वेस्टमेंट की हुई है। ये आपको डिटेल बैलेंस शीट के हिसाब से देना है। प्रीवियस ईयर में जो आपने आई टी आर फाइल करी है उसकी जो बैलेंस शीट बनाई है उस बैलेंस शीट के हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट की डिटेल देनी होगी। डेप्रिसिएशन लेस करने के बाद जो आपके फिक्स एसेट्स के अंदर जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आ रही है वो आपको यहाँ पे देनी होगी, ठीक है। तो इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस की जो बैलेंस शीट बनाई है उसके हिसाब से जिस जो फिक्स एसेट्स के अंदर वैल्यू है उसके हिसाब से आप यहाँ पे उसकी फिगर, ठीक है, चलिए ले लेता हूँ मैं, ठीक है। इसके बाद बोलता है कि कोई और कॉस्ट है, जैसे पॉल्यूशन कॉस्ट हो गया या रिसर्च ऑफ रिसर्च या डेवलपमेंट कॉस्ट है इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो आपकी प्लांट एंड मशीनरी है, तो वो दे सकते हैं। मेरा इस पर अदर्स कोई कॉस्ट नहीं है, ज़ीरो है। अब यहाँ पे टर्नओवर की डिटेल देख सकते हैं। ये टर्नओवर की डिटेल ऑटोमेटिक आएगी जब आप आई टी आर फाइल करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो टर्नओवर की डिटेल अगर आपने आई टी आर फाइल करी है तो ऑटोमेटिक उठा लेगा, अगर आपने फाइल नहीं करी है तो आप यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन के बेसिस पे टर्नओवर की डिटेल दे सकते हैं, ठीक है। अब नीचे आ जाते हैं, बोलता है कि आर यू इंटरेस्टेड, क्या आप इंटरेस्टेड हैं ये गवर्नमेंट का जो जी ई एम पोर्टल है, ठीक है, उस पर registration के लिए, यस। क्या आप इंटरेस्टेड है गवर्नमेंट का T R E D S portal है उस पर registration के लिए, यस इंटरेस्टेड है, यस कर लेंगे, ठीक है। नीचे आ जाते हैं। अब आपको फॉर्म फाइनली सबमिट करना है, सबमिट कर लेंगे और जो ओ टी पी आएगा उससे वैलिडेट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो चलिए सबमिट पे क्लिक कर लेते हैं।
देखिए दोस्तों, ये बोल रहा है कि जो आपने डाटा भरा है या मोबाइल नंबर भरा है वो करेक्ट है, यस करेक्ट है, ओके पे क्लिक कर लिया। अब दोस्तों ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे लिखेंगे, जो मोबाइल नंबर आपने दिया है उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया होगा, उसको लिख के यहाँ पे हम फॉर्म को सबमिट कर लेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पे लिख लिया ओटीपी। अब यहाँ पे जो कोड है वो ले लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे कोड ले लिया, अब इसको फाइनली सबमिट। है गाइस, तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ msme का सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना है, क्योंकि अब msme के अंदर registration का तरीका भी बदल गया है, नई साइट आ गई है उद्यम registration. तो उद्यम registration का कैसे आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करना होगा आज मैं आपको बताऊंगा। तो इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों यहाँ पे हम msme का सर्टिफिकेट that means उद्यम registration का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। इस Website पे आ सकते हैं, नई Website बन गई है msme registration के लिए, udyam registration dot G O V dot in पे आना पड़ेगा। इस Website पे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, देख सकते हैं प्रिंट सर्टिफिकेट, यहाँ पे जाएंगे प्रिंट सर्टिफिकेट पे, देन आपको उद्यम registration नंबर डालना होगा जो आपने registration कराया है। और अगर आपका दोस्तों पुराना कोई UDYOGAADHAAR है उसका भी सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप इस Website पे डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है UDYOGAADHAAR का भी। पहले UDYOGAADHAAR था, अब इसे गवर्नमेंट ने msme की डेफिनेशन को बदल के उद्यम registration कर दिया। तो उद्यम registration में हम registration कराते हैं। तो पुराना अगर आपको UDYOGAADHAAR का, आ, सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो यहाँ पे जाना होगा आपको। देख सकते हैं अपडेट कर सकते हैं अपने UDYOGAADHAAR को, प्रिंट कर सकते हैं एप्लीकेशन को, प्रिंट कर सकते हैं सर्टिफिकेट को। तो अगर आप प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जाके आप, आ, सर्टिफिकेट को प्रिंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पुराना वाला जो है आपका, अभी नया कर दिया गवर्नमेंट ने उद्यम registration. तो जो उद्यम registration में जिन्होंने registration लिया है प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आएंगे। सबसे पहले आपको उद्यम registration नंबर डालना पड़ेगा, फिर आपको चुनना होगा कि आपको ओटीपी किस पे चाहिए, मोबाइल पे या ईमेल पे। ठीक है, कुछ बातों का ध्यान रखना होगा दोस्तों, क्या बात है समझ लीजिए। यहाँ पे देखो नोट में रेड कलर में भी बोल रहा है कि आपको यहाँ पे उद्यम registration में पैन नंबर और जीएसटी नंबर देना मैंडेटरी है एक अप्रैल से। तो आपको यहाँ पे एडवाइस किया जा रहा है कि आप अपना पैन नंबर और जीएसटी नंबर अप्लाई कर दीजिए और उसके बाद इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक इसे अपडेट कर लीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपका उद्यम registration that means msme का जो सर्टिफिकेट है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा। तो आपको जीएसटी नंबर और पैन नंबर लेना ही पड़ेगा। अभी इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, registration कर सकते हैं, लेकिन बाद में आपको एक अप्रैल से मैंडेटरी कर दिया जाएगा, तो अपडेट कराना होगा इसके अंदर अपने registration पे। ठीक है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे डाउनलोड करना होगा। सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं अपना उद्यम registration नंबर। तो दोस्तों मैंने अपना यहाँ पे लिख लिया उद्यम registration नंबर। जब आप registration लेते हैं तो आपको एक नंबर मिलता है, उस नंबर का स्क्रीनशॉट लेके रखना होता है आपको, ठीक है। जैसे मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया था, देख सकते हैं ये है मेरा स्क्रीनशॉट जहाँ पे मेरे को उद्यम registration नंबर मिला था, रेफरेंस नंबर। तो इसको आपको लिखना होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है, ठीक। अब आ जाते हैं ईमेल ओटीपी पे क्लिक कर रहा हूँ मैं, ईमेल पे ओटीपी मंगाऊँगा, ठीक है। उसके बाद वैलिडेट और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। ओटीपी जनरेट हो गया दोस्तों, ओटीपी यहाँ पे लिख लेते हैं जो मेल पे आया है। तो देख सकते हैं ईमेल पे ओटीपी आ गया मेरा, ये रहा दोस्तों। चलिए ओटीपी लिख लेते हैं यहाँ पे six seven nine one double four, six seven nine one double four, ये ओटीपी लिख लिया। वैलिडेट ओटीपी पे और प्रिंट पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये बोल रहा है कि अपडेट करना होगा डिटेल प्रिंट सर्टिफिकेट को प्रिंट करने से पहले, जैसे एंटरप्राइजेस का नाम, ठीक है। उसके बाद पूछ रहा है कि क्या आपने आईटीआर फाइल करी है, मैंने नो कर दिया था क्योंकि टर्नओवर की डिटेल नहीं आ रही थी। उसके बाद जीएसटी नंबर है आपके पास, यस मेरे पास है जीएसटी नंबर। अब ये इन्वेस्टमेंट की डिटेल पूछ रहा है कि प्लांट एंड मशीनरी कितनी है, है आपकी, कितने की इन्वेस्टमेंट करी है आपने और टर्नओवर कितनी है। ये सब डिटेल हमने पहले दे दी थी, लेकिन फिर भी दोबारा पूछ रहा है। यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन नहीं है, अपडेट करने के बाद ही प्रिंट हो पाएगा, इसलिए आपको ये डिटेल भरना ही होगा, ठीक है। फिर से दोबारा से ये सारी डिटेल भरनी पड़ेगी। अब जैसे एंटरप्राइजेस की नाम की बात करें तो एंटरप्राइजेस का नाम जो पैन पे नाम होता है वही नाम देना होता है, ठीक है। तो पैन का नाम प्रोप्राइटर का तो प्रोप्राइटर ही होता है, अगर फॉर्म होगा तो फॉर्म का नाम होता है, कंपनी होगा तो कंपनी का नाम होता है। अब प्रोप्राइटरशिप के केस के अंदर आप क्या कर सकते हैं, ऐसे हम लिख सकते हैं, जैसे मैंने जैसे लिख लिया फॉर्म का नाम रिहान ट्रांसपोर्ट और प्रोप्राइटर है अनीश, आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, प्रोप्राइटर अनीश, ठीक है, पेन पे नाम अनीश ही है। अब जीएसटी हमने रिटर्न आईटीआर फाइल करी है, अगर मैं इसे यस कर दूंगा तो टर्नओवर की डिटेल नहीं आएगी। वैसे भी ये जो ऑप्शन है वो मेरा यहाँ पे फ्रीज है, इसलिए यस नहीं होगा। नो हुआ पड़ा है तो मुझे यहाँ पे देनी पड़ेगी डिटेल टर्नओवर की और इन्वेस्टमेंट की डिटेल देनी पड़ेगी। जीएसटी नंबर मैंने यस कर लिया है, मेरे पास जीएसटी नंबर। तो चलिए प्लांट एंड मशीनरी की जो हमने इन्वेस्टमेंट कर रखी है प्लांट एंड मशीनरी में, जितने के पास हमारे पास इक्विपमेंट है या जितने की हमारी फिक्स एसेट्स है उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी, जो बिजनेस के अंदर जो आपने प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्ट किया है। इकतीस मार्च 2019 को जो आपके पास फिक्स एसेट्स में बैलेंस आ रहा है बैलेंस शीट के अंदर, वो वाली डिटेल दे देंगे, ठीक है, जितना आपने प्लांट एंड मशीनरी में कर रखा है इन्वेस्ट। ये लिख लिया दोस्तों हमने।
और इसके ऊपर जो पॉल्यूशन कॉस्ट है या रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट है वो ज़ीरो है। अब टर्नओवर की डिटेल दे लेते हैं। जो पिछले साल की आपकी टर्नओवर थी अठारह उन्नीस के अंदर, उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी कि कितनी टर्नओवर थी टोटल। ये दोस्तों हमने टर्नओवर की डिटेल दे ली और एक्सपोर्ट की टर्नओवर ज़ीरो है हमारी, ठीक है। उसके बाद चलिए इसे अपडेट पे क्लिक कर लेते हैं। अपडेट पे क्लिक किया हमने, सबमिशन हो गया और यहाँ देख सकते हैं कि कह रहा है कि आपकी डिटेल जो है वो अपडेट हो गई है। ओके पे क्लिक करना है और प्रिंट सर्टिफिकेट पे पहुँच जाएंगे। देख सकते हैं ये हमारा सर्टिफिकेट आ गया, प्रिंट सर्टिफिकेट ऑप्शन पे जाके आ गया। Government of India micro small medium enterprises Udyam registration certificate, ठीक है। ये देख सकते हैं type of enterprises micro service provide करते हैं हम। ये नंबर आ गया, ये नेम ऑफ एंटरप्राइजेस आ गया, रिहान ट्रांसपोर्ट प्रोप्राइटर अनीश, ठीक है। उसके बाद आ गया नेम ऑफ यूनिट में रिहान ट्रांसपोर्ट, उसका एड्रेस आ गया ऑफिशियल एड्रेस, और यहाँ पे आ गया डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, कौन सी तारीख को हमने इनकॉर्पोरेशन कराया है, कौन सी सर्विस प्रोवाइड कराते हैं वही आ गया। और यहाँ पे TIC आ गया, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल होगा वो दिल्ली होगा, ठीक है। यहाँ पे इसका क्यूआर कोड भी है, ठीक। अभी क्या करना है, प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपका सर्टिफिकेट का जो प्रीव्यू है वो दिख जाएगा। यहाँ सर्टिफिकेट को आप प्रिंट कर सकते हैं। मैं इसको सेव कर रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ भी साफ साफ बोल रहा है कि आपको एडवाइस किया जा रहा है कि पैन और जीएसटी जो है वो एक अप्रैल 2021 से मैंडेटरी हो जाएगा इस सर्टिफिकेट के लिए, तो आपको जल्दी ही पैन और जीएसटी नंबर अप्लाई करना पड़ेगा। इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक आप उसे अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको msme का जो न्यू सर्टिफिकेट है, उद्यम रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। सबमिट कर लेते हैं, ओके बोलेगा। देख सकते हैं फाइनली सबमिट हो चुका है। सो दोस्तों यहाँ पे हमने कर दिया फॉर्म को सबमिट और हमें यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिल चुका है। देख सकते हैं ये है रेफरेंस नंबर, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लिया है। ओके पे क्लिक करेंगे, ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक यहाँ पे दिखाएगा कि रेफरेंस नंबर आपका ये है। आप इसे चाहे तो प्रिंट भी करके रख सकते हैं। दोबारा से मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। देख सकते हैं ये बोल रहा है कि आपका msme का रजिस्ट्रेशन जो है वो फॉर्म जो है वो सबमिट हो चुका है, जल्दी ये प्रोसेस कर दिया जाएगा और सर्टिफिकेट है आपको इशू कर दिया जाएगा। सर्टिफिकेट जो है दोस्तों वो आपको आ, मेल पे भेज दिया जाएगा या फिर आप यहाँ पे प्रिंट सर्टिफिकेट पे भी जाके आप अपना सर्टिफिकेट प्रिंट कर सकते हैं। पहले वेरिफिकेशन होगा आपके फॉर्म का, देन आप जाके यहाँ पे सर्टिफिकेट को प्रिंट कर सकते हैं। अपने अगली वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको msme का सर्टिफिकेट जो वो प्रिंट करना है। तो इस प्रकार से आपको msme का रजिस्ट्रेशन करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।